हेलो दोस्तों, VFX Pipeline channel में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे Unreal Engine के Foliage सिस्टम के बारे में। काफ़ी इंटरेस्टिंग है और काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, पूरा वीडियो जरूर देखना। सबसे पहले मैं शुरू करता हूं अपना Unreal Engine। मैं यूज़ कर रहा हूं Unreal Engine 4.27। आप 5 यूज़ करो, कोई भी यूज़ करो, Foliage सिस्टम अभी की डेट में सेम ही है, कोई चेंजेस नहीं है। तो जल्दी स्टार्ट करते हैं। तो 4 के अंदर मैंने एक सिंपल सा प्रोजेक्ट बनाया हुआ है अपना, थर्ड पर्सन वाला जो प्रोजेक्ट है। इसके अंदर अपने पास बंदा मिल जाता है, थोड़ा बहुत सेट भी बना हुआ है तो उसमें घूम फिर लेते हैं। ये वाला आपको पता ही होगा, नहीं पता तो आप जब भी क्रिएट करोगे ना नया, तो वहाँ पे आपको जब भी नया प्रोजेक्ट क्रिएट करते हो तो वहाँ पे थर्ड पर्सन वाला प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेना है। तब भी अगर कुछ डाउट है तो मेरे प्रीवियस वीडियोस देखो ना, मैंने पूरी प्लेलिस्ट बना के रखी हुई है हिंदी में आप सभी के लिए, तो आपको कुछ इंटरेस्टिंग सीखने के लिए मिलेगा उसमें। ओके, सबसे पहले क्या है कि मेरे पास ये एक एम्प्टी गेम लेवल है और यहाँ पे मैं सिर्फ इसको घुमा रहा हूँ। देखो एक छोटी सी सीढ़ियाँ भी है, यहाँ से जंप ही मार जाएगा। ओके, और ये यहाँ पे आ गया। तो Foliage सिस्टम होता क्या है? देखो Foliage सिस्टम सबसे पहले तो आपको मिलेगा कहाँ पे, Unreal Engine के अंदर। अगर आपको Foliage सिस्टम एक्सेस करना है तो आपको मोड्स के अंदर जाना पड़ेगा और यहाँ पे जाके आप Foliage सेलेक्ट कर सकते हो। देखो यहाँ पे एक फूल पत्ती सी बनी हुई है इसके अंदर, देखो ये पत्ती बन के आ गई। तो Foliage सिस्टम बेसिकली क्या होता है कि वो फ्लावर्स हुए, ट्री, ग्रास, इन सब के लिए प्लेस करने के लिए आ, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। तो मैं आपको बताता हूँ कि जब भी आपको आपको ये कैसे यूज़ करना है, और ये सिर्फ पेड़ पौधों के लिए, फूल पत्तियों के लिए नहीं है, आप बहुत कुछ कर, क्रिएट कर सकते हो। मैं आपको पूरा लाइव एग्जांपल के साथ में बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं Foliage मोड पे आ गया, यहाँ पे इधर से आपको आना है। देखो आपको पता है अपने यहाँ पे लैंडस्केप पे चले जाते हैं तो अपन लैंडस्केप क्रिएट करते हैं, जो मेरा प्रीवियस वीडियो जो मैंने बनाया लैंडस्केप के ऊपर। यहाँ पे दूसरा ऑप्शन है Foliage। अब Foliage में क्या कहता है कि आपको आपने करंट सिस्टम के अंदर कुछ भी ड्रॉ करने के लिए, पेंटिंग के लिए टूल मिलता है इसके अंदर। जब आप पेंट करने के लिए जाते हो तो सबसे पहले जब भी आप मोड में आते हो, Foliage मोड के अंदर, तो यहाँ पे आपको काफी सारे टूल बॉक्स, टूल बॉक्स जो है आपका, इसके नीचे आपको काफी सारे ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे सेलेक्ट, ऑल, डीसेलेक्ट, लेसो, इन सबको भी एक बार देखेंगे तो यहाँ पे आपको साइज, डेंसिटी, ये सारी की सारी चीजें मिल रही हैं। सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज है वो इसके अंदर ये कि आपको यहाँ पे पेंट करना क्या है, पहले तो आप वो क्लियर करो। तो जैसे कि ये पेड़ पौधे बनाने के लिए तो सबसे पहले मैं काम करता हूँ, एक मैंने क्या किया कि एक एसेट ऑलरेडी मार्केट प्लेस से कुछ सैंपल डाउनलोड किया हुआ था, उसके अंदर मेरे को कुछ ट्री है मेरे पास। तो मेरे पास ये एक ट्री है और इसको मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ये जो ट्री है बहुत ही मतलब एक सिंपल सा पेड़ है, पत्तियां हिल रही हैं, थोड़ा सा हैवी भी है आ, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम अभी लोड हो रहा है, तो देखते हैं कि कितना हैवी है। ये देखो, ये है मेरे पास एक पेड़, ठीक है। अब क्या है, एक तरीका तो ये है कि इस पेड़ को अगर आपको अपने सीन में लगाना है तो आप यहाँ से उठा के इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो और जयराम जी की हो गया आपका काम, समझ गए। और फिर उसके बाद में आप इसको सेलेक्ट कर सकते हो इस पेड़ को, और इस पेड़ को सेलेक्ट करने के लिए आपको सेलेक्ट मोड में जाना पड़ेगा बेसिकली। तो आपने ये पेड़ सेलेक्ट किया और पेड़ सेलेक्ट करने के बाद में आपने ऑल्ट प्रेस करके इसको आगे मूव करा दिया, डुप्लीकेट बन गया। ऑल्ट प्रेस करके आगे मूव करा दिया, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो आपने क्या किया, तीन पेड़ यहाँ पे ऐड कर दिए। अब अगर मेरे को आपको ये बताना है कि भाई यहाँ पे ना पेड़ तो ठीक है, लेकिन how about ये छोटा सा ये पेड़ की झाड़ियाँ सी है, ठीक है। तो ये अगर आपको सीन के अंदर लगानी है और पूरी जमीन पे चाहिए, छोटे छोटे पेड़ जो है ना इस टाइप के पेड़ चाहिए, तो अब आप इसको क्या करोगे, ऑल्ट प्रेस करके मूव करोगे, फिर ऑल्ट प्रेस करके मूव करोगे। अब ये हो जाएगा थोड़ा सा लेंदी काम। देखो पेड़ क्या थे, दो तीन पेड़ थे तो आपने इजीली लगा दिए। अगर अब आप इसको पूरा भरना चाहते हो तो आप क्या करोगे, इसको अगर मैश को डुप्लीकेट करोगे तो ये एक अच्छा तरीका नहीं है, क्योंकि आपको देखो यहाँ पे स्टैटिक मैश डुप्लीकेट होता हुआ जा रहा है और आपका सीन जो है बहुत ही जबरदस्त हैवी हो जाएगा। तो यहाँ पे आप इंस्टेंसिंग मेथड यूज करते हो। इंस्टेंसिंग के अंदर क्या होता है, आपका सेम ऑब्जेक्ट होता है बट वो पॉइंट्स के ऊपर प्लेस कर दिया जाता है। अब यहाँ पे हमने बनाया तो सही, लेकिन वो इसको अभी मैं फिलहाल के लिए डिलीट करता हूँ क्योंकि ये अभी हम इस तरीके से यूज ही नहीं करने वाले। तो इनको सबको सेलेक्ट करके मैं करता हूँ डिलीट। अब हमारा फिर से एम्प्टी हो गया, आ, पूरा जो लेवल है उसमें कुछ भी पेड़ नहीं है, ठीक है। Foliage मोड पे चलते हैं और यहाँ पे जाके ये जो मेरा आ, सबसे पहले जो मेरा ट्री था ना, मैं इस ट्री को सेलेक्ट करके यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। जैसे मैंने ट्री ऐड किया और अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, एक देखो ये हेमिस्फीयर सर्कल, हाफ सर्कल, आप कुछ भी कह लो इसको, ये देखो यहाँ पे एक पेंट ब्रश क्रिएट हो गया। अब ये पेंट ब्रश क्या कह रहा है, आप जहाँ पे भी क्लिक करोगे ना वहाँ पे पेड़ क्रिएट होने शुरू हो जाएंगे। आप क्लिक करके देख लो एक बार, जैसे आपने क्लिक किया तो एकदम से पेड़ क्रिएट हो गए यहाँ पे। लेकिन ये इतने पेड़ क्यों आए, ये कम ज़्यादा जो भी कुछ करना है वो आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। इसकी डेंसिटी अभी बहुत ही कम रखी है मैंने, 0.060 आप यहाँ पे देख सकते हो। इसको जैसे जैसे बढ़ा देंगे तो वो और ज़्यादा भी हो जाएगी। पेड़ की हाइट वगैरह भी कंट्रोल कर सकते हैं, एक एक करके देखेंगे इन सब चीज़ों को। फिलहाल हम देखते हैं कि ये आपने ऑब्जेक्ट्स पेंट कर सकते हो। देखो पूरा भर दिया, ये ये पूरा फिल फिल हो गया है। अब आप प्ले करके देखोगे तो ये पूरा देखो जंगल ही जंगल दिख रहा है इसको, सारे पेड़ ही पेड़, आपने कुछ भी डुप्लीकेट नहीं किया, यहाँ तक कि इसने हाइट पे भी पेड़ को ऐड कर दिया है। और यहाँ पे काफी सारे पेड़ आ गए और नीचे देखो कहीं कहीं पे इसको छाव दिख रही है और ये इसके लीव्स के अंदर एनिमेशन है। तो देखो आपको एक एनिमेटेड ट्री मिल गया और काफी इजी हो गया ना आपको, अगर आपको गेम के अंदर कोई कंटेंट अगर क्रिएट करना है तो आपके लिए। लेकिन अभी मैं क्या करता हूँ, इसको मैंने जो अभी क्रिएट किया है ना ये मेरे को फिलहाल नहीं चाहिए, मैं इसको करता हूँ डिलीट, ठीक है। तो आपने डिलीट करना है इसको, तो यहाँ पे जाके रिमूव कर दीजिए, इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे जाके इसको रिमूव कर देंगे। जैसे आप इसको रिमूव करेंगे पूछेगा हाँ भाई 58, हमने एक 58 पेड़ प्रिंट कर दिए थे, मतलब पेंट कर दिए थे इसके ऊपर, ठीक है। अभी हम फिर से एम्प्टी हो गया। मैं क्या करता हूँ, एक छोटा वाला जो झाड़ी थी ना इसको ले लेता हूँ। एक दो रैंडम करने के लिए आपने दो मल्टीपल शेप भी ले सकते हो इसके अंदर। ये दो तरीके के पेड़ हो गए। अब इनको मैं पेंट करने के लिए ट्राई करता हूँ। अगर आपको अपना ब्रश का साइज बड़ा करना है ना तो आप यहाँ से बड़ा और छोटा इसको कर सकते हो। देखो अगर आप पूरा इसको बड़ा रखोगे तो आपको एक ही बार में सारी जगह पे, पेंट हो जाएगा, और आप इसको छोटा रखोगे तो उतनी जगह में पेंट होता हुआ आएगा। तो मैं इसको और इतना रखता हूँ, ठीक है। और फिलहाल मैं इसको एक पेंट करके देखता हूँ। तो जैसे मैंने इसको पेंट किया तो देखिए यहाँ पे अब ये मेरे छोटे से पेड़ क्रिएट हो चुके हैं। लेकिन कई बार क्या होता है कि आपने क्रिएट तो किए लेकिन आपको वो नहीं चाहिए, तो आप शिफ्ट प्रेस करके और उसको इरेज कर सकते हो, ठीक है। दूसरा आपके लिए मैं एक ऑप्शन बताता हूँ कि आपने क्या करना है, सॉरी आपने क्या करना है, इसकी जो डेंसिटी है ना, इसकी डेंसिटी को अगर आप इंक्रीज करोगे और फिर इसको आप ड्रॉ करोगे तो देखो यहाँ पे हमारी डेंसिटी जो थी 0.06 थी और यहाँ पे मेरी डेंसिटी काफ़ी बढ़ा दी। तो अब देखो काफ़ी ज़्यादा फोलिएजेस क्रिएट हो रहे हैं। अभी अगर मैं प्ले करके देखूंगा तो यहाँ पे अब आपको दिख रहा है ये आपका जो आ, काफ़ी सारे ट्रीज यहाँ यहाँ पे प्लांट कह सकते हैं इसको, छोटे छोटे प्लांट्स हैं वो क्रिएट हो गए। और ये इस तरफ आएंगे तो यहाँ पे कम प्लांट्स हैं, ठीक है ना। तो ये हमको एक आइडिया मिल गया इसके कि ये आ, पेंट कैसे करते हैं। अब आता हूं मैं दूसरे पॉइंट पे कि अब इसके अंदर अगर आपको कुछ वेरिएशंस चाहिए, ये तो सब बिल्कुल एक जैसे आ गए, लेकिन ऐसा तो नहीं चाहिए होता। तो आपने क्या करना है, इन सबको मैं हटाता हूं अभी। वेरिएशंस लाने के लिए यहाँ पे आप जो भी आपने Foliage टाइप लिया हुआ है उसको यहाँ पे आप सेलेक्ट करिए। सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे कुछ इसके जो डिटेल पैनल है इसके अंदर ऑप्शंस दिखेंगे। सबसे पहले तो कौन सा मैश आ रहा है, अगर आपको कोई मैश चेंज भी करना है तो आप यहाँ पे जाके दूसरा मैश भी सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आके डेंसिटी आती है, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है। देखो यहाँ पे दो Foliage है, दो टाइप है, एक इस तरह की घास है, एक इस तरीके की घास तो नहीं है, प्लांट ही है, दो तरीके के प्लांट है। तो आपको कौन सा वाला प्लांट की डेंसिटी ज़्यादा चाहिए, किसकी कम चाहिए, तो इसकी मैं बोल देता हूँ भाई ये तो मेरे को चाहिए फिफ्टी परसेंट, that's it. तो इसकी डेंसिटी फिफ्टी परसेंट रहेगी और इसकी हंड्रेड परसेंट रहेगी, ठीक है। तो उसके बाद में स्केलिंग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब आप जो नॉर्मल स्केल है उससे कुछ छोटे भी चाहते हो तो 0.2 से लेकर और 1 तक के बीच में ये हो, और ये वाला जो मेरा है ये भी मेरा 0.1 से लेकर 1.0 तक हो। तो ये मेरे दोनों मैंने यहाँ पे एकदम वेरिएशन दे दिया। अभी मैं क्या करता हूँ, इनको ड्रॉ करना शुरू करता हूँ। तो अभी मैं जब ड्रॉ कर रहा हूँ तो अभी पहले तो काफ़ी ज़्यादा बन के आ रहे थे, देखो अभी साइज में भी वेरिएशन आ गया इनके, कुछ छोटे हैं कुछ बड़े हैं यहाँ पे, ठीक है ना। तो ये वेरिएशंस आने लाने के लिए आपको यहाँ पे खेलना पड़ता है, ठीक है, ये वैल्यूज के साथ में if you play around with that you will easily get. अब आता हूँ मैं थोड़ा सा इंटरेस्टिंग फैक्ट पे कि यार पेड़ पौधे लगा लिए, आप एक और काम कर सकते हो, पता है आप ये जो आपने छोटे छोटे घास लगाए ना, इनके साथ में आप एक बड़ा पेड़ भी लगा दो, तो अब आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग इफेक्ट देखने को मिलेगा। इसकी डेंसिटी तो ऑलरेडी हाई है। मैं इसको ब्रश का साइज़ को बड़ा करने के लिए ब्रैकेट वाला जो मेरा साइन है ना, मैं उसको यूज़ कर सकता हूँ, या फिर मैं डायरेक्टली यहाँ से साइज़ को बढ़ाऊंगा और साइज़ कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया, इसको थोड़ा सा छोटा करूँगा और फिर उसके बाद में यहाँ पे जैसे ही मैंने इसको क्रिएट किया, मेरा सिस्टम पूरा हैंग होने लग गया। तो अगर मैं नॉर्मली डुप्लीकेट करता ना तो बैंड बज जाती पूरे सिस्टम की, क्योंकि मेरी डेंसिटी काफ़ी हाई है, मेरे को इसको बहुत कम करना पड़ेगा। मैं इसको 0.50 कर देता हूँ, ये ठीक है। अब देखो यहाँ पे नंबर भी लिखे हुए आते हैं। ये नंबर क्या कह रहा है कि भाई आपके इसमें पेड़ क्रिएट हो गए 11, ये वाली घास 5 क्रिएट हुई है, ये वाली 11। अब देखो ये 5 इसलिए क्रिएट हुई क्योंकि इसकी डेंसिटी आपने कर दी थी 50%, क्योंकि आप चाहते हो कि यार इस तरीके के पेड़ ना कम क्रिएट हो और बड़े वाले पेड़ ज़्यादा क्रिएट हो। ले इसका, इसको आप उल्टा भी कर सकते हो। इसका उल्टा करने के लिए आप इस पेड़ को सेलेक्ट करके, पहले मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, और कंट्रोल जेड करने के बाद में ये इसको तो मैं कर देता हूँ फुल 100%, पर पेड़ जो है ये कम क्रिएट हो, नहीं तो पेड़ अगर इतने ज़्यादा क्रिएट हो गए तो घास पूरा तुम्हारा सीन ही हैवी हो जाएगा, कंट्रोल नहीं कर पाओगे ना तुम पूरा उसको। तो इसके लिए क्या करना है, यहाँ पे जाके इसको मैं कर देता हूँ 10%। तो जब भी पेंट होगा 10% तो मेरा ट्री आएंगे और बाकी 100% मेरा ये आना है, वो भी डेंसिटी के अकॉर्डिंग। अब मैं डेंसिटी थोड़ी सी हाई कर सकता हूँ और उसके बाद में अब मैं पेंट करूंगा, ठीक है। अभी मैं प्ले करता हूँ तो देखो यहाँ पे काफी ज्यादा छोटे-छोटे पेड़ भी आ गए और बड़े पेड़ भी आ गए। तो इस तरीके से आप अपना पूरा वो जो जंगल वाला सीन है ना वो पूरा क्रिएट कर सकते हो बहुत ही आसानी से, और काफी एक मतलब आपने बस ब्रश घुमाया और आपका काम हो गया, समझ रहे हो। तो इस तरीके से आप पेड़ पौधे बाकी की चीजें क्रिएट कर सकते हो। अब आता है इसके अंदर सिलेक्शन टूल, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है। सिलेक्शन टूल बेसिकली क्या करता है, ये पेड़ हटा देता हूं मैं, इसमें आप अच्छे से नहीं समझ पाओगे। मैं पहले इस पेड़ को यहाँ से सेलेक्ट करके, अगर आपको ये नहीं चाहिए ना, आप इसको सेलेक्ट करके इसको डिलीट कर दो, रिमूव कर दो। अब मैं चलता हूँ फिर से वही अपनी घास लगा लेता हूँ। ये पूरी सारे पूरे पेड़ लग गए इसके ऊपर, ठीक है, सारे पेड़ इसमें आ गए। अब आने के बाद में मेरे को चाहिए यार ये जो, अ, इस साइड के जो पेड़ है ना, जो इस, अ, सीढ़ियों के पास लगे हुए हैं, ये साइज थोड़ा छोटा चाहिए मेरे को, मैनुअली कंट्रोल करना है इसको। तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे चले जाओ या लेसो सेलेक्ट कर लो। लेसो सेलेक्ट करोगे तो आपको फिर से पेंट ब्रश ही दिखाई देगा। ब्रश का साइज थोड़ा सा छोटा करो। छोटा करने के बाद में आपको जो भी सेलेक्ट करना है आप वहां पे जाके क्लिक करते चले जाओ। जैसे आप क्लिक करते जाओगे तो वो ट्रीज या वो प्लांट जो आपने क्रिएट किए हैं Foliage, वो सिस्टम आपका सेलेक्ट हो जाएगा। वो सेलेक्ट होने के बाद में फिर आप आर प्रेस करके जो आपके स्केलिंग ट्रांसफॉर्मेशन के टूल है आप इनको यूज करिए और इनको यूज करके इनको छोटा कर दीजिए।
अब ये देखो आपके ये वाले पेड़ जो है छोटे हो गए, या तो फिर आप इनको कहीं पे मूव भी करना चाहते हो, थोड़ा बहुत मूव भी कर सकते हो, ठीक है। मूव करने के बाद में अब मोड पे जाके सेलेक्ट मोड पे चले जाते हैं। तो इस तरीके से क्या है कि अगर आपको कोई कोई चाहिए तो आप उनको सेलेक्ट कर सकते हो, और भी अगर आपको फ्यूचर में चाहिए, ये तो आप सेलेक्ट मोड पे आ गए, अब आप चीज़ों को सेलेक्ट कर पा रहे हो यहाँ पे। लेकिन अगर आपको फिर से जाके एडिट करना है तो आप Foliage पे जाओ, Foliage पे फिर से लेसो आ गया, आप सेलेक्ट मोड पे जाएंगे और किसी भी एक इंडिविजुअल प्लांट को अगर आपको सेलेक्ट करना है तो आप सेलेक्ट कर सकते हो। एफ प्रेस करके उसके नज़दीक भी जा सकते हो। और उसके बाद में अगर आपको इंडिविजुअली एक कोई प्लांट नहीं चाहिए ना, उसको सेलेक्ट करके डिलीट कर दो, क्या दिक्कत है। या गए डिलीट बटन दबा दो अपने कीबोर्ड पे और वो खत्म, पूरा Foliage नहीं आएगा, जो जो आपको सेलेक्टेड है वो ही जाएगा। या कोई इंडिविजुअल आपको स्केल अप करना है, आप पूरा फुल कंट्रोल में रहता है आपके पास, समझ रहे हो। तो ये है Foliage सिस्टम पूरा। लेकिन यहाँ पे मैंने आपको जैसे स्टार्टिंग में बताया, Foliage सिस्टम पेड़ पौधों के लिए, घास के लिए, इन सब चीज़ों के लिए आपको बहुत सारे ट्यूटोरियल मिल जाएंगे YouTube पे, जहाँ पे आपको पूरा का पूरा दो घंटे का तीन घंटे का Foliage सिस्टम बना के पूरा मतलब जंगल बना दिया, बढ़िया है, अच्छा है, क्रिएटिव है, ठीक है। बट मेरा यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट है, मैं यहाँ पे जंगल बनाने के लिए नहीं आया, मैं आपको सिर्फ टूल्स बताने के लिए आया हूँ। जंगल तो आपको बनाना है, सीन तो आपको बनाना है, ठीक है। अब आता हूँ मैं यहाँ पे, इसके बाद आता है यहाँ पे फिल ऑप्शन। फिल क्या कर देगा बेसिकली आपका पूरा जो एरिया है ना उसको फिल करेगा, and erase will start erasing all this stuff. वो आप शिफ्ट दबा के भी इरेज कर सकते हो, ठीक है। अब आता हूँ मैं अपने इंटरेस्टिंग पॉइंट पे। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, ये जो मैंने Foliage सिस्टम क्रिएट किया ना, इनको दोनों को सेलेक्ट करता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ और डिलीट करता हूँ। अगर आपको यहाँ से डिलीट नहीं करना ना, आप सेलेक्ट मोड पे चले जाइए, इस Foliage सिस्टम को सेलेक्ट करेंगे ना आप यहाँ पे, इसको जाके यहाँ पे डिलीट कर दीजिए, डिलीट। अब ये पेड़ पौधों के अलावा आप क्राउड भी क्रिएट कर सकते हो। उसके लिए मैंने क्या किया है, कुछ एक आ, ये पोज्ड ह्यूमन के कुछ मॉडल्स हैं वो मैंने डाउनलोड किए हैं, तो उनके साथ में हम एक इंटरेस्टिंग क्राउड सिस्टम बनाएंगे। अब ये हमारा जो लौंडा है ये अकेला भाग रहा है यहाँ पे, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या है कि अपन इसके साथ मतलब पूरा एकदम भीड़ भीड़ होगी यहाँ पे, सब लोग बात कर रहे होंगे, तो एक क्राउड क्रिएट करना है यहाँ पे। तो उसके लिए क्या है कि हमारे पास कुछ कैरेक्टर्स हैं, ये सब कैरेक्टर्स ही हैं, एक एक करके इनको Foliage सिस्टम में ऐड करेंगे और फिर पेंट करेंगे इनको। Foliage में गया, Foliage में जाने के बाद में मैं सबसे पहले एक काम करता हूँ, ये कुछ मॉडल्स हैं इनको ऐड कर रहा हूँ पीछे से, वुमेन, एक ये शॉपिंग, उसके बाद में ये, मतलब हम काफ़ी जितने ज़्यादा कैरेक्टर्स लेके आएंगे ना उतना रैंडमनेस इसके अंदर ऐड हो जाएगा। तो आपको ये ध्यान रखना, और अपने लिए लाइफ इसलिए ईजी है कि अपने को ऑलरेडी इतने सारे कैरेक्टर्स मिल चुके हैं, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा कैरेक्टर इसके अंदर ऐड करेंगे। और ये सभी के सभी कैरेक्टर्स जो है ना पोज के साथ में हैं। मैं आपको बता देता हूँ पोज के साथ में बोले तो जैसे आप ये देखो, जैसे ये कोई कैरेक्टर है तो ये आराम से खड़ा हुआ है, खड़ी हुई है, बात कर रही है, ऐसे ही हो गया। आपके ऊपर है, आप भी कुछ कैरेक्टर्स इसमें ऐड कर दो, 182, 181, उसके बाद में 179, 180, उसके बाद 178 हो गया, नहीं हुआ, इसको भी डाल देंगे। 177। जितने ज़्यादा कैरेक्टर्स आप डाल सको उतने ज़्यादा आपको बहुत ही बढ़िया उसके अंदर रैंडमनेस मिलेगी। मैं इस, मेरा सिर्फ कहने का मतलब ये है कि मेरा आपका टाइम इसमें लगाना नहीं चाहता, बता, मैं सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि ये कैरेक्टर्स अपन इसमें इसलिए डाल रहे हैं ताकि हमारे को एक रैंडमनेस मिले। ओके, अब आता हूँ मैं, almost we are done. 170, 169, एक और रह गया क्या, 68, 67, दो और है, and 67। Now we are ready to do the magic. अब हमारे पास इतने सारे कैरेक्टर्स आ गए, ठीक है, सारे वुमेन्स कैरेक्टर्स हमने इसके अंदर लिए हैं क्योंकि वो सब शॉपिंग वॉपिंग के पोज में है, कोई हाथ में थैला लेके है, कोई झोला लेके है, कोई हाई कर रही है, कोई बाय कर रही है। तो एनीवे विल सी दैट कि कैसा लगेगा अभी इन सबको यहाँ पे जैसे हम क्राउड को पेंट करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले तो आपने Foliage मोड पे तो ऑलरेडी आ ही गए हैं क्योंकि हमने यहाँ पे इनको ऐड किया है। अब यहाँ पे आपने ब्रश का साइज़ बड़ा छोटा जैसा भी चाहिए आपको कर लो। तो मैंने इसको यहाँ पे देख रहे हो आप साइज़, इसका साइज़ मैंने बढ़ा लिया। डेंसिटी अभी कमी है, एक बार क्लिक करता हूँ सिर्फ, कुछ क्लिक किया कुछ हुआ नहीं, नथिंग। एनीवे क्योंकि हम लोग इरेज मोड पे हैं तो हम, मेरे को कहाँ पे जाना है, पेंट मोड पे। पेंट मोड पे जाके देन क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक किया, बाप रे ये क्या हो गया, एकदम से इतनी सारी भीड़। आप नज़दीक में जाके देखो कुछ तो प्रॉब्लम है, ठीक है। कैरेक्टर्स तो आ गए लेकिन इतनी सारी भीड़ क्रिएट हो गई। अब यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि इनको कैसे आपको यूज करना है प्रॉपरली। सबसे पहले तो इसकी डेंसिटी जो है ना वो बिल्कुल कम कर देंगे, फिर क्लिक करूंगा, नाउ मच बेटर, राइट, कि आप थोड़ा सा कंट्रोलेबल है। आप इनके इंडिविजुअल डेंसिटी भी यहाँ पे आके नीचे आके, क्योंकि अभी सब 100 है तो अभी सब 100 है तो इसलिए ये सब आ रहे हैं। लेट्स डू वन थिंग, इसको और कम करेंगे, इसको मैं करता हूँ 0.30, ठीक है। और अब इसको मैंने मूव किया और पेंट करना शुरू कर दिया। अब मैंने पूरे एरिया में जाके सबको पेंट करना शुरू कर दिया। और देखो ये कुछ जैसे आप जाओगे ना तो कुछ सीढ़ियों के ऊपर भी आ जाएंगे, कुछ नीचे आ जाएंगे, इधर उधर सब जगह पे, कुछ बाउंड्री के ऊपर भी चढ़ जाएंगे। देखो वॉल के ऊपर भी आ गया, ये सब ऊपर नीचे क्राउड ही क्राउड ऐड कर दिया अपन ने इसके अंदर। ये देखो सब क्राउड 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 क्राउड, बहुत बढ़िया। अब प्ले करके देखिए जरा, ये कितने सारे लोग आ गए यहाँ पे। अपना लौंडा इधर घूम रहा है, ये घूमता हुआ जा रहा है, ठीक है। अब देखो अभी क्या था, आपने पेड़ पौधे ऐड किए थे, लेकिन पेड़ पौधे ऐड करने के साथ साथ ऐसा नहीं है, इस बेसिकली आप कोई भी स्टैटिक मैश ले सकते हो। स्टैटिक मैश लेके उसको पेंट कर दो, आप क्यूब को ऐड कर दो, आप स्पीयर को ऐड कर दो, हमने यहाँ पे कैरेक्टर्स ले लिया, आप एनिमेटेड स्केलेटल मैशेस ले लो, वो भी आ जाएंगे यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाऊं, ये जो पेंट हो रहा है ना, यहाँ पे कुछ कुछ मॉडल ऐसे होंगे जो आपके, ये देखो यहाँ पे क्या हुआ, ये देखो ये कैरेक्टर बिल्कुल टेढ़ा हो गया। उसका रीजन क्या है, क्योंकि पेंट करते समय ये जिसका जो वर्टेक्स जहाँ पे पॉइंट इसका ऐड हुआ होगा वो पॉइंट सही नहीं है, तो इस कैरेक्टर को हमको सही करना पड़ेगा। वो कोई दिक्कत नहीं है, हमको पता ही है कि जैसे आपने सेलेक्ट करके डिलीट कर देना है। यहाँ पे ये देखो ये कैरेक्टर जो है वो सही नहीं है, एक्चुअली में उसने पूरे जो, जो आपका जो स्लोप है ना उसके ऊपर खड़ी हुई है, लेकिन इन रियलिटी में वो ऐसा नहीं होता, समझ रहे हो। तो उसको अपने को ये कैरेक्टर को फिक्स करना है, और फिक्स करने के लिए it's very simple, all you have to do is आपने सेलेक्ट मोड पे जाना है। सेलेक्ट मोड पे जाके जो जो मॉडल आपको लग रहा है कि यार ये तो गलत लग रहा है, जैसे ये दोनों गलत लग रहे हैं, इनको सेलेक्ट करो, डिलीट कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, ये डिलीट हो गए। ये कैरेक्टर जो है वो टेढ़ा लग रहा है, आप इसको सेट कर दो, ये देखो सीधा हो गया यहाँ पे, ठीक है। तो अगर कोई छोटा मोटा करेक्शन है तो आप उसको वैसे भी आप कंट्रोल कर सकते हो, समझ रहे हो। उसके लिए आपको इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, पूरा का पूरा क्राउड दोबारा से पेंट करने की जरूरत नहीं है। आप यहाँ पे सेलेक्ट करके ये टेढ़ा है इसको डिलीट कर सकते हो। बाकी आपको लगता है यार ये ऊपर वाले तो मैंने गलत पेंट कर दिए, तो आप इनको सेलेक्ट कर लो। ये देखो ये सब सेलेक्ट होते हुए जाएंगे आपके, और ये सब सेलेक्ट होने के बाद में इनको डिलीट कर दो, ऊपर से पूरा क्लीन हो गया। तो कंट्रोल पूरा आपके हाथ में है। Foliage सिस्टम बहुत ही ज़्यादा मतलब इंटरेस्टिंग है, मतलब एक तरीके से पार्टिकल इंस्टेंस वाली कहानी है एक तरीके से। जैसे पार्टिकल इंस्टेंस आप थ्री डी सॉफ्टवेयर माया वाया हुडनी वगैरह यूज़ करते होंगे ना, तो वो भी लगभग यही है कि आपको कुछ पॉइंट्स पे वो पेस्ट पेंट करना शुरू कर देते हैं इसमें अपन, ठीक है। अब मैं आता हूँ फिर से सेलेक्ट मोड पे, और सेलेक्ट मोड पे यहाँ पे, और गेम प्ले मोड पे आता हूँ। और गेम प्ले मोड पे आके देखो कितना अच्छा हमारे को रैंडम क्राउड इसके अंदर मिल चुका है। क्योंकि देखो हालांकि ऑलरेडी सब लोग कुछ कुछ रिपीटेड है, लेकिन आप आपने कैरेक्टर इतने ज़्यादा डाले ना, अगर जैसे इस पॉइंट पे मैं रोक लूँ तो आप देखिए कि काफ़ी मतलब कोई भी कैरेक्टर ऐसा आपको रिपीट नहीं देखने को मिल रहा होगा यहाँ पे। अगर मिल भी रहा होगा ना तो पूरा उसका रोटेशन इतना अच्छे तरीके से हो चुका होगा कि वो आपको मतलब आ, अलग ही दिखेगा। फॉर एग्जाम्पल देखो, जैसे आपको ये पिंक ड्रेस में ये कैरेक्टर है और ये कैरेक्टर है, सेम ही है, लेकिन जब आपने इसको प्लेस किया यहाँ पे तो ये बिल्कुल इस तरीके से सेट हो गया कि मतलब it's like you know randomness आ गई उसके अंदर। और ऊपर से अगर आप देखोगे तो obviously it's looks like this crowd. तो होपफुली दिस इज द, मतलब आपके ऊपर है कि आप इसको आप कैसे यूज करना चाहते हो अपने सीन के अंदर, ठीक है। अगर तब भी अगर आपका अभी भी कोई डाउट है Foliage सिस्टम के अंदर कैसे यूज करना है तो आप कमेंट कर लो। और अगर आपको अच्छी तरीके से आगे आपने कुछ सीन बना लिया धांसू सा, तो यार हमें भी दिखाओ कि कैसा सीन बना है। देखो जितने भी कैरेक्टर यहाँ पे हमने ऐड किए हैं ये सारे के सारे कैरेक्टर्स के यहाँ पे नंबर्स लिखे हुए आ रहे हैं, यानी ये कितनी बार सीन में यूज, यूज हुआ है।
अगर आपको लगता है कि यार कोई कैरेक्टर तो सीन में है लेकिन वो सही नहीं लग रहा, ठीक है, अगर आपको उस लेवल का कंट्रोल चाहिए तो आपने क्या करना है, जैसे आपने देखना है यार ये जो कैरेक्टर है ना, जैसे फॉर एग्जांपल ये जो कैरेक्टर है ये नहीं चाहिए आपको सीन में, तो आपने क्या करना है, इसको यहाँ पे जाना है, किधर है भाई ये सीन में, ये रहा, इसके थर्टी वन इंस्टेंसेस, आप इसको यहाँ पे जाके ऑफ कर दो और रिमूव भी कर दो यहाँ से, तो पूरे सीन में से वो जो कैरेक्टर है आपका सिर्फ वही एक कैरेक्टर वहां से चला जाएगा। अगर कोई कैरेक्टर है जो आपको पसंद नहीं आ रहा उसके अंदर, मतलब, अ, सीन के अंदर फिट नहीं बैठ रहा, मेरा कहने का मतलब ये है, तो आप उसको यूज कर सकते हो, समझ रहे हो। तो, अ, बाकी अगर आपको लगता है कि यार ठीक है अभी मेरे को कुछ और ही ट्राई करना है, this is not gonna work for me, तो आपने सिंपल यहाँ पे जाना है, मोड्स में जाके सेलेक्ट मोड पे जाना है, क्राउड को सेलेक्ट करना है। एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं बता दूं, जब भी जो भी आप क्राउड बन, जो भी आप Foliage सिस्टम को जिस भी चीज के लिए यूज कर रहे हो, यहाँ पे इंस्टेंस Foliage एक्टर करके बना हुआ आएगा। इस मैं रिकमेंड करूंगा आप यहाँ पे पहले नाम डाल लो, यहाँ पे आप लिख लो क्राउड, तो ये आपका क्राउड है ना, इसलिए इसका नाम क्राउड लिख लो, ठीक है। अब ये क्राउड सेलेक्ट करके अगर आपको बिल्कुल सेट लग रहा है, आप एक काम कर सकते हो, यहाँ पे आके कैमरा भी ऐड कर सकते हो, फिर देखो क्या सिनेमैटिक लुक आपको कितना ज़बरदस्त मिलेगा। जैसे सिने कैमरा एक्टर लगाया मैंने इसके अंदर, पर्सपेक्टिव की जगह सिने कैमरा एक्टर में गया, और उसके बाद मैं थोड़ा सा इसको ये जूम करता हूँ। नाउ यू कैन सी, कोई भी एक जी प्रेस कर लेते हैं जरा, ठीक है। So the thing is you are seeing this depth of field and all this thing, right. वो जो कैमरा के जो इफेक्ट है ना, वो काफी इंटरेस्टिंग आ रहे हैं अभी इसके अंदर। आप सोचो कि ये है आपका foliage system, the power of foliage system that you can utilize, ठीक है। तो आज के लिए इस वीडियो के लिए इतना ही है। Thank you very much for watching this video. Please guys subscribe कर लो VFX Pipeline चैनल को, और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस आप सभी के लिए मैं लेके आऊंगा, ठीक है। चलो मिलता हूं आपको अपने अगले वीडियो में।